Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आईसीआर के registration स्टार्ट हो चुके हैं। तो जो बच्चे आईसीआर में admission लेना चाहते हैं, जिनका NEET का Exam अच्छा नहीं हुआ है और वो आईसीआर का Exam देके आईसीआर के कोर्सेज में admission लेना चाहते हैं, तो उनके लिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा कि कैसे कैसे आपने registration करना है, क्या इसकी लास्ट डेट रहेगी, इस विषय पर हम पूरी आईसीआर के बारे में चर्चा करेंगे। तो इसकी वेबसाइट पर जैसे ही विजिट करते हैं तो इसका पब्लिक नोटिस मिल जाता है हमें। पब्लिक नोटिस में यही लिखा हुआ है कि registration की जो स्टार्टिंग डेट है वो 20 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है और इसकी लास्ट डेट 19 अगस्त 22 रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। इसके बाद में इसमें आप करेक्शन कर सकते हैं application form में 21 अगस्त से लेके 23 अगस्त 22 तक इसमें करेक्शन कर सकते हैं। Exam डेट अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है। Mode of exam computer based test यानी सीबीटी Exam है। पैटर्न ऑफ Exam का एमसीक्यूज आएँगे। Language of the paper English और Hindi दोनों में है यूजी के लिए, और यूजी के लिए जो Exam का ड्यूरेशन है वो 150 मिनट्स रखा गया है। तो ये इसका एक शेड्यूल है। अब इसकी वेबसाइट है I C R dot N T A dot nic dot in. एक बार हम इसकी वेबसाइट पर विजिट कर लेते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब इसमें हम बात करेंगे कि किस प्रकार से आपने registration करना है, तो उससे पहले हम देख लेते हैं इसमें एक बार इंफॉर्मेशन बुलेटिन चेक करके कि क्या-क्या इसकी कंडीशन है। तो यूजी के लिए हम इसमें इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड कर लेते हैं। तो इसकी fees की हम बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 800 रुपीज है, ओबीसी, यूपीएस, ईडब्ल्यूएस के लिए 770 रुपीज है, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, थर्ड जेंडर के लिए 400 रुपीज है fees इसकी। इसके बाद में बाकी डिटेल्स में करेक्शन वगैरह की डिटेल्स आपको बता चुका हूं। और इसमें जो एडमिट कार्ड वगैरह है, result है, Exam डेट है, ये बाद में नोटिफाई किया जाएगा। ये application form तीन स्टेप में फिल किया जाएगा। फर्स्ट स्टेप में आपको registration करना है, second स्टेप में ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करनी है और थर्ड स्टेप में पेमेंट करना है। जो एनटीए की NEET का आपने application form फिल किया था, सेम उसी तरह इसके थ्री स्टेप्स होंगे। इसमें जो सीबीटी Exam होगा वो सीबीटी एग्जाम में मल्टीपल चॉइस के फोर ऑप्शंस होंगे, फोर मार्क्स मिलेंगे एक करेक्ट आंसर के। नेगेटिव मार्किंग है, अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो माइनस वन मार्क डिडक्ट हो जाएगा। कोई आंसर अगर आप नहीं देते हैं तो उसका कोई मार्क्स नहीं मिलेगा और कोई मार्क्स नहीं कटेगा उसका। मीडियम है, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में पेपर आएगा, दोनों में आप चूज कर सकते हैं। इसमें सिलेबस क्या रहेगा इसका, इसकी वेबसाइट पर दे रखा है, I C R dot O R G की वेबसाइट पर इसका सिलेबस दे रखा है। इस लिंक पर क्लिक करके आप सिलेबस भी देख सकते हैं इसमें। इसके बाद में, इसके बाद में इसमें क्या-क्या, अ, ये अपना क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन की कंडीशन रहेगी, क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, तो इसमें आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए और वो टेन प्लस टू पास फिफ्टी परसेंट होना चाहिए जनरल, ओबीसी, यूपीएस, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, वो एग्रीगेट होना चाहिए, यानी सभी सब्जेक्ट का टोटल होना चाहिए फिफ्टी परसेंट। इसके बाद में फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए S C, S T, third gender, PWD category वाले कैंडिडेट को। इसमें राउंड ऑफ नहीं चलेगा। राउंड ऑफ का मतलब होता है कि अगर किसी कैंडिडेट के 49.99 परसेंट आते हैं तो वो राउंड ऑफ में 50 परसेंट हो जाता है, तो वो ऐसा कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है। 50 परसेंट से या उससे अबोव मार्क्स होने चाहिए इसमें। ये है कंडीशन इसकी। इसके बाद में जो जिस, अ, स्टूडेंट के कंपार्टमेंट और सप्लीमेंट्री है वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है, आपको पास का प्रूफ इसमें दिखाना होगा। तो ये कंडीशन है एलिजिबिलिटी की। अब बात करें हम एज लिमिट की, तो इसमें मिनिमम एज रिक्वायर्ड है 16 इयर्स होना चाहिए थर्टी फर्स्ट अगस्त 22 को। मैक्सिमम एज इसके लिए कोई एज लिमिट नहीं है मैक्सिमम की। मिनिमम एज होनी चाहिए थर्टी फर्स्ट अगस्त 22 को 16 इयर्स हो जानी चाहिए। इसके बाद एप्लीकेशन प्रोसेस मैं बता चुका हूं, तीनों स्टेप में फॉर्म कंप्लीट करने के बाद में आपको कंफर्मेशन पेज डाउनलोड कर लेना है और उसका प्रिंट लेके फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख लेना है आपने। अब इसमें फोटो कैसे अपलोड करने हैं, साइन कैसे अपलोड करने हैं, थंब इंप्रेशन कैसे अपलोड करने हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है ऑनलाइन application form फिल करते समय, ये इसके इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दिया हुआ है। आप एक बार इसको रीड कर लें, उसके बाद में फॉर्म अप्लाई करें। एग्जाम सिटी कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन से स्टेट में कौन-कौन सी सिटी में एग्जाम लिया जाएगा, इसकी एक लिस्ट दे रखी है। बाकी आप जब फॉर्म अप्लाई करेंगे तो साथ-साथ आपको वहां भी दिखाई देगा ड्रॉप डाउन में आप अपना एग्जाम सिटी सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन से सिटी में एग्जाम देना है आपने। इसके बाद में 11 कोर्सेज के लिए इसमें admission होगा, जो यूजी कोर्सेज हैं, 11 डिग्री कोर्सेज हैं, उनके लिए admission होगा।
सबसे पहले हम बात करते हैं बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की। तो जिन कैंडिडेट्स को बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर में admission लेना है वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बीएससी ऑनर्स हॉर्टिकल्चर है, बीएफएससी है, बीएससी ऑनर्स फॉरेस्ट्री है, बीएससी ऑनर्स कम्युनिटी साइंस है, फूड न्यूट्रिशन एंड डाइटेटिक्स है, इसके बाद बीएससी ऑनर्स सेरीकल्चर है, B B tech agriculture engineering है, बी टेक डेयरी टेक्नोलॉजी है, बी टेक फूड टेक्नोलॉजी है, बी टेक बायोटेक्नोलॉजी है। तो ये 11 प्रकार के डिग्री कोर्सेज हैं, इनमें आप admission ले सकते हैं। अब इसके लिए इन कोर्सों, इन कोर्सेज के लिए आपके टेन प्लस टू के सब्जेक्ट क्या होने चाहिए और आपने जब एंट्रेंस एग्जाम में जो आईसीआर का एग्जाम लगेगा उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट आप अटेंड कर सकते हैं, यहाँ पर एक ये पूरी टेबल दी गई है। इस टेबल को आप देख लें, मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं। जैसे किसी स्टूडेंट को बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर में admission लेना है तो उसके टेन प्लस टू में सब्जेक्ट होने चाहिए पीसीबी, या तो उसके पीसीबी हो सकता है, P means physics, C means chemistry, B means biology, A means agriculture और एम मीन्स मैथमेटिक्स। तो पीसीबी हो सकता है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। इसके बाद में पीसीएम भी हो सकता है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स बायोलॉजी, जो दोनों सब्जेक्ट होते हैं। इसके बाद पीसीएम हो सकता है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स और इंटर एग्रीकल्चर हो सकता है जो ट्वेल्थ क्लास में एग्रीकल्चर होता है। तो ये सब्जेक्ट होनी चाहिए अगर कोई स्टूडेंट बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर में admission लेना चाहता है तो इनमें कोई एक कॉम्बिनेशन होना चाहिए, टेन प्लस टू में सब्जेक्ट होने चाहिए इनके। अब जो ये स्टूडेंट हैं एंट्रेंस एग्जाम में कौन-कौन से ग्रुप पे के लिए ये सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं, तो पीसीबी यानी physics chemistry biology, physics chemistry mathematics, physics chemistry agriculture और एग्रीकल्चर बायोलॉजी और केमिस्ट्री। तो इस प्रकार के ग्रुप को वो अटेंड कर सकते हैं इसमें एंट्रेंस। अब आप जैसे बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी का एग्जाम देना चाहते हैं, उसमें आप admission लेना चाहते हैं तो ट्वेल्थ में आपके सब्जेक्ट होने चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स बायोलॉजी, इनका कॉम्बिनेशन होना चाहिए। और आप एंट्रेंस एग्जाम में अटेंड करेंगे वो सेक्शन होगा आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, ये सेक्शन आप अटेंड करेंगे। तो ये इसमें आप देख सकते हैं। अब इसमें आपकी हेल्प के लिए एक रिप्लिका भी दे रखी है कि कैसे आपने application form फिल करना है, किस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो इस रिप्लिका को देख करके आप इस application form को फिल कर दें और लास्ट में कंफर्मेशन पेज डाउनलोड कर लें।
अब ये कंप्यूटर बेस्ड Exam है तो कंप्यूटर पर कैसे Exam लिया जाएगा इसका भी इसमें दे रखा है इंफॉर्मेशन बुलेटिन में। आप देख, देख सकते हैं कि कैसे कैसे Exam लिया जाएगा कंप्यूटर पे, आपको वहां बैठने के बाद में क्या-क्या फैसिलिटी दी जाएगी, किस प्रकार से आपको यूजर आईडी पासवर्ड डालना है, किस प्रकार से क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, तो ये सारा सब कुछ इसमें दिया हुआ है, आप देख सकते हैं अगर आपने पहले सीबीटी Exam नहीं दिया है तो। अब इसका फॉर्म अप्लाई कर, कैसे करें, तो इसकी जो वेबसाइट मैंने आपको बताई है उसमें नीचे क्लिक करेंगे तो कैंडिडेट एक्टिविटीज में registration लिखे हैं। तो अगर आप यूजी के लिए registration करना चाहते हैं तो यूजी वाले लिंक पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, न्यू registration और साइन इन। आप पहली बार registration कर रहे हैं तो न्यू registration पर क्लिक करेंगे। अगर आपने registration कर लिया है कुछ स्टेप का, आपको एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड मिल गया है तो आप यहाँ सिक्योरिटी पिन डाल के साइन इन करेंगे। तो सबसे पहले आपने न्यू registration पर क्लिक करना है क्योंकि registration करना है। तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। registration करके आपने ऑनलाइन application form फिल करना है। उसके बाद में उसके बाद में पेमेंट करना है fees का और कंफर्मेशन पेज का प्रिंट आउट ले लेना है। ये सेम NEET की तरह ही application form फिल किया जाता है। तो आपने NEET का application form फिल कर रखा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, उसी तरीके से आप फिल कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी आईसीआर के application form के बारे में। बाकी डिटेल जैसे ही मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।